भारत की पॉलिसी इस समय बेस्ट है। क्या आप भारत को भी एक पोल बनता हुआ जैसा कि हम चर्चा कर रहे हैं, या भारत ऐसे ही रहेगा और इसी वजह से हम विश्व गुरु विश्व बंधु कहलाएँ?
बिल्कुल, देखो श्वेता, सबसे पहले आपको अपना नेशनल इंटरेस्ट देखना है कि आप ना आज की तारीख में आपके फ्रेंड बदल सकते हैं, आपके नेशनल इंटरेस्ट नहीं बदल सकते। तो इस चीज को देखते हुए जो आज की स्थिति है, इसमें हमारे को रूस बहुत इंपॉर्टेंट है। 1971 में हमारे साथ खड़ा हुआ था जब कोई नहीं था, अमेरिका तो दूसरे पलड़े में था।
अमेरिका की सेवेंथ फ्लीट आ गई थी इधर।
आ, उसके बाद दो बातें और हैं कि जब भी हमें हथियार चाहिए, अभी 2020 के अंदर जब हमारे साथ टकराव हुआ था चाइना के साथ, तो उसने मिग 29 और दिए, हथियार दिए, स्पेयर पार्ट दिए।
जी,
तीसरा, जो कश्मीर का इशू जब भी यूनाइटेड नेशन में उठा है, वो भारत के साथ खड़ा है। तो सच्चाई बात है कि रूस हमारे लिए एक आयरन फ्रेंड है, जिस प्रकार से चीन और पाकिस्तान की दोस्ती है। चाहते हैं डायलॉग हो और लड़ाई बंद हो। ये कौन जो लड़ाई हो रही है इसमें सबका नुकसान है। सच्चाई है, भारत की बात मानी जाए, वो कहते हैं डायलॉग और diplomacy is the way forward, peace is the only solution. मुझे लगता है कि भारत ने एक ये करके दिखाया है कि आज की तारीख में जितने भी बड़े-बड़े लीडर हैं वो भारत में आ रहे हैं, क्योंकि भारत ने जो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी का मुजाहरा किया, इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी का किया है, वो एक काबिल तारीफ है।
और भी कोई कुछ कहना चाहता है तो जरूर अपनी अपनी जी।
सर, जैसे कि हम देख रहे हैं कि रसिया हमारा पुराना दोस्त रहा है और आज सारे देशों की नज़र हमारे भारत देश पर है। तो सर इस कॉन्फ्लिक्ट पर इंडिया, इंडिया, इंडिया की सर कैसे टैकल कर रहा है ये, जैसे इकॉनमी भी, इकॉनमी भी इम्पैक्ट हो रही है इस war से।
अच्छा, मतलब कैसे कर रहा है? तटस्थ तो हैं पर कर कैसे, कैसे तटस्थ हैं? एक और ले लेते हैं सर सवाल या राय जो आपको देनी है। जी
जी, अ, मेरा सवाल आप सभी पैनलिस्ट से है। अ, जैसा कि आपने कहा कि, अ, रशिया की इकोनॉमी काफ़ी हद तक हिट हुई है ऑलरेडी, और अभी जो नया डेवलपमेंट है स्वीडन और फिनलैंड का, अगर वो नाटो की सदस्यता के लिए जाते हैं तो पुतिन साहब ने ऑलरेडी ऐलान कर दिया है कि हम दे विल हिट हार्ड। तो उस केस में रूस की इकोनॉमी ऑलरेडी हिट हो रखी है और अगर ये डेवलपमेंट होती है तो ये फर्दर हिट होगी। तो भारत के परिप्रेक्ष्य में आप उसको किस तरह देखते हैं? भारत क्योंकि रूस के तटस्थ है, फिर भी इनडायरेक्टली जी।
जी सर, जवाब ले लेते हैं। जी, भारत के परिप्रेक्ष्य में कैसे देख रहे हैं इसे? जनरल मेस्टन, पहले उनका सवाल का जवाब कि तटस्थ तो है पर इसका मतलब क्या है और क्यों नहीं, क्यों पूरी दुनिया को ऐतराज नहीं हो रहा है? पाकिस्तान जैसा देश चला जाता है, इमरान खान वहाँ पे तो कहते हैं कि अमेरिका हमारे खिलाफ कॉन्स्पिरेसी कर रहा है इसी वजह से, और उनकी कुर्सी तक चली जाती है। लेकिन भारत कहता है कि हम सम, हमारी संवेदनाएँ यूक्रेन के साथ हैं, निष्पक्ष जाँच होने की बात करता है जब नरसंहार होता है, लेकिन रूस का साथ नहीं छोड़ता है। साथ ही हम भले ही हम एब्सटेन करें वोट से।
जो दो पैनलिस्ट, जो दो लोगों ने यहाँ पर इश्यूज उठाए हैं बहुत रेलेवेंट है। बेसिकली भारत का role, actually if I sum it up, Bharat का रोल के बारे में बात हो रही है। इन्होंने ऑलरेडी बताया है, national interest dictates everything for a country, लेकिन आज की तारीख में national interest is also dictated by threats.
आज कश्मीर हमारे लिए इतनी थ्रेट नहीं है, it is under control. Pakistan इतना थ्रेट नहीं है, अंडर कंट्रोल। आज की तारीख में देश के लिए सबसे बड़ा थ्रेट है वो है चीन, उसमें कोई शक नहीं है। मैंने अपनी ब्रिगेड खुद नथुला में कमांड की थी और मैंने चाइना को बहुत क्लोज में, अ, क्लोजली देखा है। मेरा कहने का मतलब यह है कि अब इंडिया का क्या रोल होना चाहिए, यही आपका सवाल है। इंडिया का रोल देखिए, आज की तारीख में इंडिया ने क्वाड क्यों ज्वाइन किया, इसके कई कारण हैं। एक, हम इंडिपेंडेंट सॉवरेन नेशन है, हमें पूरा अधिकार है, हमने अपने देश के हित में क्या सोचना है, और वो बहुत सही डिसीजन है। Future battle field lies in Indo Pacific, उसमें कोई शक नहीं है, एंड चाइना इंडो रीजन, उसमें भी कोई शक नहीं है। पहला वॉर जो करेगा, वॉर मतलब लड़ाई नहीं, जो भी ये हरकत करेगा, चाइना ने Taiwan के खिलाफ शुरू की है, लेकिन साथ ही साथ इंडिया के साथ करता रहेगा। गलवान में किया है और कई जगह कर रहा है, तो वो उसकी स्ट्रैटेजी बहुत क्लियर है। अब इंडिया को क्या करना चाहिए, देखिए इंडिया को अपनी लड़ाई खुद लड़नी है, मिलिट्री लड़ाई उसमें शक नहीं है, लेकिन हम सब समझते हैं कि लड़ाई सिर्फ मिलिट्री वाइज नहीं, इकोनॉमिक, डिप्लोमेटिक सारे फ्रंट्स में होती है और इसमें वर्ल्ड अलायंसेस की जरूरत है। भविष्य में क्या इंडिया न्यूट्रल खड़ा रहेगा, सवाल ये उठता है। मेरे को लगता है कल अगर चाइना ने हमें थ्रेट दिया तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, क्वाड और स्ट्रेंथन होगा और हमें वेस्ट के ऊपर थोड़ा रिलाई करना पड़ेगा। इसीलिए आज की तारीख में इंडिया का जो स्टांस है, हम वेस्ट को भी अनॉय नहीं कर रहे हैं, रूस को भी अनॉय नहीं कर रहे हैं, न्यूट्रल स्टांस रख रहे हैं। और जहां हमें पता है कि जैसे जेनोसाइड हुआ है या बूचा में, जो लगता है कि एक, अ, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, इंडिया ने करेक्ट स्टैंड दिया है, एब्सटेन किया है और इनडायरेक्टली वो रशिया के अगेंस्ट था।